हराज, बुद्ध आ गए परणाव, एक विनती है आप से कहिए राचन पिछले कई दिनों से तेरे सुप में तेरे पिताश्री आ रहे है यहने ब्राह्मनों से भी इसकार्थ पूछा तो उनका कहना था कि तुम्हारे पिताश्री को शान्ती नहीं मिली उनके लिए पूजा करने हो, यग्ये संपन करना होगा आप तो परम ग्यान का सवरूप है तो विनती है आप से कि पूजा विधी आप ही के हाथों से हो जो मेरे पिताश्री तक पहुँचे है, उन्हें मुक्ती मिले जीवन मरन के इस चक्र से, वो मौक्षवाल है अवश्य राजन, आप मिट्टी के दो घड़े मंगवाईए, एक में घी भरवाईए, और एक घड़े में कंकट पत्थर भरवाईए और उन दोनों घड़ों के मूँद, कपड़े से बतवा दीजिए, और उन्हें लेकर नदी के तट पराई, मैं वहीं आपकी प्रतिक्षा करूँ मैं अभी असका प्रबंध करता हूँ महाराज महाराज, अब आप इन दोनों घड़ों को पानी में डाल दीजिए महाराज, अब इन दोनों घड़ों को आप तोड़ दीजिए महाराज, अब आप ध्यान से देखी, घी उपर उड़ पानी पर तैरने लगा अब बताईए, मेरे या किसी और के पुजा पाट करने से, क्या ये घी नीचे बैठ सकता है? असंभव, ये तो घी का सवभावी देए सत्य कहाव, उसी प्रकार, किसी भी पूजा पाट, विदी विदान, कर्म कांड के द्वारा, पानी के अंदर डूबे वे कंकड पत्थर, क्या उपरा तैर सकते हैं? नहीं बुद, ये तो प्रकर्ती के नियम के विरुद है, तो हम प्रकर्ती से भिनने कैसे हूँ, हम भी तो प्रकर्ती का ही रूब है, सत्य कहा बुद, एक सत्य ये भी है राजन, जदी हमारे पूर्वजों ने अपने जीवन काल में कंकड पत्थर बोएं, दुश कर्म किये तो वो स्वबाविक ही कंकड पत्थर की तरह नीचे बैठ जाएंगे, और यदि उन्होंने अपने जीवन काल में सत्कर्म कियें, तो स्वबाविक ही घी की तरह उपरा तैरने लगेंगे, जब होएंगे, वही काटेंगे, परंतु इस शरीर रूपी जीवन काल में ही नहीं अपिदू, इस शरीर रूपी जीवन काल के पश्चात वाली यात्रा में भी, हम जैसे कर्म करेंगे, वैसा ही फल मिलेगा अब बताईए, इस प्रकरती के नियम को कोई पूजा पाठ, कर्म कांड, विधी विधान, यग्य हवन, मिटा सकता है? राजन, मैं भी इसको नहीं बदल सकता, किवल अच्छे कर्म ही मनुष्य की मुक्ति का द्वार खूलेंगे यह कैसी तलवार है आपके हाद में, तो एक शण में सारे जूट काट, किवल ज्ञान को प्रकाशित करती है ना जाने कितने जन्मों और भटकता में, यदि आपकी किर्पा ना होती है इस एक शण में, आपने अद्रिश्य तलवार से, मेरे आंकार का सर भी काट दिया धन्य है प्रभभ